Welcome friends, मैं हूं प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं GkPratap चैनल और आप सभी का स्वागत है current affairs की इस ऑनलाइन क्लास में। और मैं आपको बताने वाला हूं current affairs से संबंधित कुछ क्वेश्चंस जो RAS 1st Grade के साथ में उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जिनमें current GK के क्वेश्चन, current affairs के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने अगर अभी तक GkPratap चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। हाल ही सीबीआई का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया? सीबीआई में नए निदेशक की नियुक्ति हुई है, तो सीबीआई का नया निदेशक जिसे नियुक्त किया गया है उसके बारे में पहला जावेद अहमद, दूसरा ऋषि कुमार शुक्ला, तीसरा डॉक्टर राजीव कुमार, चौथा राकेश अस्थाना। तो इसका सही आंसर है ऋषि कुमार शुक्ला। इनको हाल ही में जो सीबीआई का नया निदेशक डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2019 जीता? एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2019 किसने जीता? पहला है कतर, दूसरा श्रीलंका, तीसरा नेपाल, चौथा है भूटान। तो सबसे पहले तो इसमें यह ध्यान रखना है कि एशिया कप यानी कि इसमें सिर्फ एशिया के देश ही भाग लेंगे, ये चीज़ भी अपने को ध्यान में रखनी है। एशिया कप फिर है ये फुटबॉल टूर्नामेंट 2019 वाला। तो पहला है कतर, दूसरा श्रीलंका, तीसरा नेपाल, चौथा है भूटान। तो इसका सही आंसर है कतर, यानी एशिया कप जो फुटबॉल टूर्नामेंट 2019 है वो कतर ने जीता है। नेक्स्ट, किस देश की कंपनी ने भारतीय नौसेना के साथ तिरानवे मिलियन डॉलर के नेवल एमआरएसएम सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं? यानी किस देश की कंपनी ने भारतीय नौसेना के साथ तिरानवे मिलियन डॉलर के एमआरएसएम सौदे पर हस्ताक्षर किए? तो पहला है इजराइल, दूसरा फ्रांस, तीसरा अमेरिका, चौथा है जापान। तो इसका सही आंसर है इजराइल, यानी यह एमआरसीएम सौदा जो है इजराइल की कंपनी ने जो है किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में national cadet corps, national cadet corps यानी NCC, national cadet corps NCC का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो पहला है राजीव चोपड़ा, दूसरा मनोज वशिष्ठ, तीसरा शिवम राज, चौथा शिवचरण कौशिक। तो इसका सही आंसर है राजीव चोपड़ा। इनको हाल ही में एनसीसी नेशनल कैडेट कोर का महानिदेशक नियुक्त किया गया है।
नेक्स्ट है 200 अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेलने वाली पहली खिलाड़ी कौन बनी? यानी यहाँ महिला क्रिकेट की बात हो रही है 200 अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेलने वाली पहली खिलाड़ी, यानी ये ऐसी पहली खिलाड़ी होंगी जो 200 अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय वनडे मैच खेल चुकी हैं। तो पहला है स्मृति मंधाना, दूसरा मिताली राज, तीसरा झूलन गोस्वामी, चौथा पूनम यादव। तो ये फैक्ट मैंने आपको पहले भी बताया था और फिर बता देता हूँ एक बार कि जो बड़े बड़े रिकॉर्ड, जैसे सबसे ज़्यादा मैच, सबसे ज़्यादा शतक या फिर सबसे ज़्यादा फिफ्टी लगाने वाले खिलाड़ी, तो अमूमन जो है इसका आंसर जो है वो होगा वो होगा मिताली राज बल्लेबाजी में। और गेंदबाजी में अगर बात करें तो वो होगी झूलन गोस्वामी। ये दोनों बहुत पुरानी खिलाड़ी है महिला क्रिकेट की। तो इसका सही आंसर जो है मिताली राज। इन्होंने 200 अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच खेल लिए हैं। नेक्स्ट है, इसरो ने किस शहर में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र लॉन्च किया? मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र, इसके बारे में पिछले वीडियोज में मैं बता चुका हूँ। मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र यानी अंतरिक्ष में मानव को पहुंचाना और उसके लिए जो स्पेसशिप बनाया जाएगा, उसके अलावा जितने भी सारे काम मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र के अंदर होने हैं उसके बारे में पूरी जानकारी मैं पिछले वीडियो जो करंट जीके की वीडियो थी उसमें दे चुका हूँ। इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया ये भी मैं बता चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो पिछले वीडियो जरूर देख लें। तो उड़ान केंद्र जो है वो लॉन्च किया गया, किस शहर में लॉन्च किया गया है? तो पहला है बेंगलुरु, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है उज्जैन और चौथा है पोखरण। तो इसकी अगर अपन बात करें तो इसका सही आंसर है बंगलुरु, यानी बंगलुरु में है उड़ान केंद्र लॉन्च किया गया है इसरो का। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, हाल ही में किन देशों ने अबेर नामक साझा मुद्रा लॉन्च की है? अबेर, इसको ध्यान रखना। अबेर नाम सुनते ही जो है जाना पहचाना सा लगता है। अबेर कैसे लगता है मैं बता देता हूँ आपको। इसके आंसर्स देखते हैं अपन। संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब, दूसरा है इराक और ईरान, तीसरा पाकिस्तान और चीन, वहीं चौथा है फ्रांस और ब्रिटेन। तो अबेर में अपने को दिख रहा है अरब, तो जैसे अबेर जो मुद्रा है, जैसे डॉलर है, जैसे भारत की रुपया है, वैसे अबेर नामक जो मुद्रा है वो हो जाएगी संयुक्त अरब अमीरात की और सऊदी अरब की। तो इसका सही आंसर भी यही हो जाएगा कि अबेर जो मुद्रा है वो है संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब की जो है मुद्रा है। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश में जलवायु तथा सतत विकास के लिए अफ्रीका केंद्र को खोला गया?
किस देश में जलवायु के लिए सतत विकास के लिए अफ्रीका केंद्र को खोला गया? तो पहला आएगा जर्मनी, दूसरा इटली, तीसरा जापान और चौथा है नीदरलैंड। तो इसका सही आंसर है इटली। इटली देश में जो है अभी अफ्रीका केंद्र को खोला गया जलवायु तथा सतत विकास के लिए। नेक्स्ट है, भारत का दूसरा ट्यूलिप गार्डन किस राज्य में खोला जाएगा? ट्यूलिप गार्डन की अगर अपन बात करें तो भारत का जो पहला ट्यूलिप गार्डन है वो जम्मू कश्मीर में खोला गया था। पहला tulip garden Jammu and Kashmir में खोला गया था, बता देता हूँ। और दूसरा जो ट्यूलिप गार्डन है वो अब खोला जाएगा उत्तराखंड में। यानी पहला तो जम्मू कश्मीर में हो गया श्रीनगर के अंदर, और दूसरा जो खोला जाएगा वो खोला जाएगा उत्तराखंड में ट्यूलिप गार्डन। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व इस्पात संघ द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा क्रूड स्टील उत्पादक देश कौन सा है? विश्व इस्पात संघ द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा क्रूड स्टील उत्पादक देश, यानी स्टील के उत्पादन में अग्रणी देशों की यहाँ पे बात की जा रही है और उसमें यह पूछा जा रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है, स्टील उत्पादक देश जो सबसे ज़्यादा स्टील का उत्पादन, सबसे ज़्यादा स्टील का उत्पादन कौन सा देश करता है। अगर इसकी बात करें अपन तो पहला है चीन, दूसरा है रूस, तीसरा है अमेरिका, चौथा है इराक। तो विश्व में सबसे ज़्यादा स्टील उत्पादन करने वाला देश है वो है चीन। सबसे ज़्यादा स्टील का उत्पादन चीन करता है। उसके बाद अगर अपन बात करें तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि विश्व में स्टील उत्पादन में दूसरे नंबर पर पहले जापान था, लेकिन अब जापान को पछाड़ कर इंडिया दूसरे नंबर पर आ गया है और जो है जापान है वो तीसरे नंबर पर चला गया। यानी अगर ये पूछे कि स्टील उत्पादक देशों में इंडिया का कौन सा स्थान है, भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का जो स्थान है वो अब दूसरा हो गया है। पहला स्थान चीन का है, वहीं दूसरा स्थान भारत का है, तीसरा जापान का, और अमेरिका की बात करें तो इसका स्थान चौथा है स्टील उत्पादक देशों में से। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। माफ़ कीजिएगा, दो क्वेश्चन और बाकी है अभी। विश्व का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे किस राज्य में बनाया जाएगा? विश्व का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे यानी ये एक्सप्रेस वे होगा, किस राज्य में बनाया जाएगा? यह विश्व का सबसे लंबा भी होगा। पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा राजस्थान, तीसरा उत्तराखंड, चौथा जम्मू कश्मीर। तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश राज्य में विश्व का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में सुर्खियों में रहा अटल सेतु किस राज्य में स्थित है? अटल सेतु अटल सेतु की बात करें तो ये भी सुर्खियों में भी था और ये किस राज्य में है? पहला गोवा, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा उत्तर प्रदेश और चौथा है दिल्ली। तो इसका सही आंसर है गोवा, यानी अटल सेतु जो है वो गोवा राज्य में स्थित है। ये अभी हाल ही में सुर्खियों में भी था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपने अभी तक GkPratap चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। जय हिंद।